हलो फ्रेंट्स वेलकम बैक टू मैं यूट्यूब चैनल आड़िट एक्जाफ़न दोस्तो कैसे हैं आप लोग उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे और स्वस्त होंगे तो दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं थोड़ा सा अगर यूट्यूबर्स के बारे में अगर आप एक य थोड़े से कम रहते हैं और हमारी वीडियो को भी लोग सुनना पसाद नहीं करते हैं क्योंकि अगर आवाज नहीं अच्छी है तो लोग उसको समझी नहीं पाएंगे तो सुनेंगे क्या तो वीडियो क्या साथ में वाइस क्यालिटी का भी होना बहुत जरूरी है तो अगर जो मैं वीडियो बनाता था उसमें जो माइक यूज करता था वो मैं लोकल मार्केट से लेके आया था जिसका प्राइस 150 था बट मुझे इसमें उतनी अच्छी वाइस नहीं मिल पा रही थी तो फाइनली मैंने बोया का माइक खरीदा है जो की मेरा और आचुका है तो देख इसकी अन्बॉक्सिंग कर लेते हैं यह मुझे ऑनलाइन मार्केट में 750 का पड़ा था तो देखते हैं इसमें क्या-क्या दिया गया है जैसे आप देख सकते हो बोया का माइक है यह और ब्रैंडिंग करें की हुई है और इसमें स्मार्ट फोन और यो डियेस लार वगत इसमें पीछे फीचर्स दिये गया है और इसके स्पैसिफिकेशन दिये गया है इसमें लर 44 बैटी दी गई है जो कि आपको जब यूज करना है जब आप कैमरे का यूज करते हैं बाकि फोन का फोन में अगर आप इसको लगाते हैं तो आपको बैटी की जरूरत नहीं सब्सक्राइब करता हम अप यहां पे ध्यान से देखेंगे तो आर बना हुआ है आर का मतलब होता है रजिश्टर्ड तो जो लोकल होते हैं उनका यहां पे और बना होता है's सेगंड चीज आपको बता दें कि जो इसमें hidden बारकोड दिया होता है और जो local होते हैं उनका बारकोड उपर ही दिया होता है तो चलिए मैं आपको बारकोड दिखाता हूँ बारकोड इसके नीचे आपको मिल जाएगा तो चलिए देखते हैं इसको अटाते हैं फटाफट एक website खुल चुकी है और इस website पर आप visit करेंगे और 16 डिजिट का code यहाँ पे आपको दिख रहा है वो वहाँ पर डालेंगे और inquiry पर inquiry करके देख लेंगे ठीक है तो एक चीज़ और इसमें यहाँ पर side में यह चीज़ आपको दिख रही है तो यहाँ पर आपको पानी डालने पर यह color change हो जाएगा वो भी मैं आपको करके दिखाता हूँ फटा-फट तो चलिए यह देखिए तो यह आप देख सकते हो यहाँ पर बिल्कुल color change हो चुका है ओके तो इस तरीके से आप इसको देख सकते हैं आप बोया का माइक लेटने में confused ना हो इसलिए मैंने link description में दे दिया है आप वहाँ से buy कर सकते हैं friends देखते हैं इसके अंदर क्या-क्या दिया गया है तो चलिए खोलते हैं इसको इसमें काफी अच्छा bag दिया गया है इसमें आप carry कर सकते हो क्योंकि यह थोड़ा सा लंबा होता है इसमें इसका जो wire होता है काफी लंबा होता है carry bag काफी अच्छा है smooth है branding भी काफी अच्छी की गई है इसमें यह warranty card अगर आते हैं अगर आप use करना चाहते हैं तो इसको read कर सकते हैं कैसे क्या use करना है वो सारे instruction इसमें आपको मिल जाएंगे एक मिलता है इसमें warranty card और इसमें एक छोटा सा यह बोया का certificate है qualified certificate तो इसमें यह चीजें आपको देखने को मिल जाती हैं तो चलिए रखते हैं इसको side में और देखते हैं इसके अंदर क्या-क्या है तो यह mic है और 3.5 mm का jack के साथ में और इसमें यह तो पाउस दे गया है इसमें क्या-क्या है इसमें आपको इसमें यह आपको एक pin मिल जाती है जो कि आप DSLR वगरा में connect कर सकते हैं यह आपको इसमें एक clip मिल जाती है जो आपको mic लगाने के लिए थोड़ा सा help करेगी तो इसको अभी लगा के देखते हैं कैसे क्या लगने वाली है इसमें एक यह LR44 बैटरी दी गई है जिसको जो DSLR यूज करते हैं उस बैटरी को डाल के यूज करना है तो देखते हैं अभी इसको डाल के कैसे यूज करना है यह आ जाता है इसमें form window screen तो इसको भी अभी लगा के check करने वाले हैं तो इतनी सारी चीजे हमको इसमें देखने को मिल जाती है तो चलिए फटाफट इसको देखते हैं कैसे यूज करना है अगर आप कैमरे का यूज कर रहे हैं तो इस switch को उपर करिए और अगर smartphone में यूज कर रहे हैं तो इस switch को नीचे कर दीजिए बाकि इसमें आपको battery का कहां पर use करना है मैं आपको दिखाता हूँ डालके ये कुछ इस तरीके का open होगा और इसमें इस LR44 battery का use करना है तो डालके देखते हैं इसमें ये plus का sign बना हुआ है और इसको plus जड़ा सा ध्यान देना है इसको डालते है time तो ये मैंने इसमें डाल दिया है और इसको पंद कर देंगे हमने इसमें battery insert कर दी है अब देखते हैं इसको ये form window screen को इस पे कुछ इस तरह से लगाना है और जो clip दिया गया है उसको इस तरह से set कर दीजिए ओके तो ये clip जो है हम caller की पास लगाते हैं तो कफी अच्छा हमें मतलब पकड़ने के लिए help करता है तो जो अभी तक मैं video बना रहा था वो phone से ही बना रहा था मैंने किसी external mic का use नहीं किया था तो देखते हैं बोया का mic कैसा है तो चलिए फटाफ़ इसका pin insert करते हैं तो finally मैंने mic को connect कर दिया है अब आप देख सकते हो कि आवाज बेतुल बदल गई है और voice quality बिल्कुल ही change हो चुकी है तो friends इसके features तो बहुत अच्छे लगे और इस mic को बड़े-बड़े YouTubers भी use करते हैं अगर आप भी use करना चाहते हैं तो मैंने link description में दे दिया है आप वहाँ से buy कर सकते हैं अगर आप हमारे चैनल पढ़ने हैं तो please like, share, comment करना न भूलिएगा और subscribe जरूर कर दिजेगा बगल में bell icon है उसको भी दबा दिजेगा जिससे आने वाली वीडियो का notification आपको मिलता रहेगा अगर अभी तक आपने Instagram, Facebook, Twitter पर follow नहीं किया है तो वहाँ भी follow कर लिजेगा और मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए Bye Bye